हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे crochet earrings. इसे बनाने के लिए हमें चाहिए crochet थ्रेड, एंकर का थ्रेड है ये number 8, hook 0.5 mm, scissor, fabric glue, simple needle, stud, stopper, small size के white beads, ब्लैक बीड्स और Starch. तो चलिए फ्रेंड्स, इसे हम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक रिंग बनाएंगे। रिंग बन गई, चेन 1, इस रिंग में सिंगल crochet बनाएंगे, 1 सिंगल crochet, 2 सिंगल crochet. इस तरह इस रिंग में 8 सिंगल crochet बनाएंगे। 8 सिंगल crochet बना लिए। थ्रेड को खींचकर टाइट करेंगे। फर्स्ट वाले स्टिच में स्लिप स्टिच डालेंगे, चेन 1, सेम स्टिच में 2 सिंगल crochet, नेक्स्ट स्टिच में 1 सिंगल crochet, नेक्स्ट स्टिच में 2 सिंगल crochet, नेक्स्ट स्टिच में 1 सिंगल crochet. इस तरह इस राउंड को कंप्लीट करेंगे। Round complete. फर्स्ट वाले स्टिच में स्लिप स्टिच डालेंगे, चेन 1, सेम स्टिच में 2 सिंगल crochet, नेक्स्ट स्टिच में 1 सिंगल crochet, नेक्स्ट स्टिच में 2 सिंगल crochet, नेक्स्ट स्टिच में वन सिंगल crochet. इस तरह इस राउंड को कंप्लीट करेंगे। राउंड कंप्लीट। फर्स्ट वाली स्टिच में स्लिप स्टिच डालेंगे, चेन वन, सेम स्टिच में one single crochet, next stitch में one single crochet, next stitch में वन सिंगल crochet. इस तरह इस राउंड को कंप्लीट करेंगे। राउंड कंप्लीट। फर्स्ट वाली स्टिच में स्लिप स्टिच डालेंगे, थ्रेड को यहाँ से कट करेंगे। इस तरह से हमें बॉडी पार्ट बना लेना है। नेक्स्ट हेड बनाएंगे, एक रिंग बनाएंगे, रिंग बन गई, चेन वन, रिंग में सिंगल crochet बनाएंगे, one single crochet, two single crochet. इस तरह इस रिंग में सिक्स सिंगल crochet बनाएंगे, सिक्स सिंगल crochet बना लिए। थ्रेड को खींचकर टाइट करेंगे। फर्स्ट वाली स्टिच में स्लिप स्टिच डालेंगे, चेन वन, सेम स्टिच में two single crochet, next stitch में one single crochet, next stitch में two single crochet, next stitch में वन सिंगल crochet. इस तरह इस राउंड को कंप्लीट करेंगे। राउंड कंप्लीट। फर्स्ट वाली स्टिच में स्लिप स्टिच डालेंगे, चेन वन, सेम स्टिच में one single crochet, next stitch में one single crochet, next stitch में वन सिंगल crochet. इस तरह इस राउंड को कंप्लीट करेंगे। राउंड कंप्लीट। फर्स्ट वाली स्टिच में स्लिप स्टिच डालेंगे, थ्रेड को यहाँ से कट करेंगे। नेक्स्ट इसे बनाएंगे, एक रिंग बनाएंगे, रिंग बन गई। चेन बनाएंगे, one two three, three chain यानी वन डबल crochet. नेक्स्ट रिंग में डबल crochet बनाएंगे, टू डबल crochet, रिंग में डबल crochet बनाएंगे, थ्री डबल crochet, इस तरह इस रिंग में फिफ्टीन डबल crochet बनाएंगे। फिफ्टीन डबल crochet बना लिए। थ्रेड को खींचकर टाइट करेंगे। फर्स्ट वाली स्टिच में स्लिप स्टिच डालेंगे, थ्रेड को यहाँ से कट करेंगे। इस तरह से इसे बना लेना है। नेक्स्ट नीडल लेंगे, थ्रेड लेंगे, इसको हम इसमें डालेंगे। इस तरह से थ्रेड को हम डबल करेंगे, इसको यहाँ से कट कर लेंगे। नेक्स्ट यहाँ इस तरह से नीडल डालेंगे, नॉट लगाएंगे, इसको यहाँ से कट कर लेंगे। नेक्स्ट यहाँ से हम one two three four, fourth stitches के बाद यहाँ इस तरह से नीडल डालेंगे, एक नॉट लगाएंगे, थ्रेड को यहाँ से कट कर लेंगे। इस तरह से इसे बनाना है। फ्रेंड्स नेक्स्ट इसे लेंगे। फर्स्ट रो में बैक साइड से इस तरह से नीडल डालेंगे, इसे निकाल लेंगे। इसके बराबर इधर फिर से हम फर्स्ट रो में नीडल डालेंगे, इस तरह से। नेक्स्ट यहाँ एक नॉट लगाएंगे, फिर से और एक नॉट लगा लेंगे। थ्रेड को यहाँ से कट करेंगे। इस तरह से इसके साथ हमें स्टिच कर लेना है। नेक्स्ट इसके अंदर हम थोड़ी सी ग्लू लगाएंगे। यहाँ एक्स्ट्रा थ्रेड है, इसे कट करेंगे। सारे थ्रेड को हम अंदर की ओर इस तरह से चिपका देंगे। थ्रेड को हम यहाँ से कट कर लेंगे। इसमें Starch अप्लाई करेंगे। इस तरह से स्ट्रेट कर लेंगे। इसे हम ड्राई होने के लिए छोड़ेंगे। नेक्स्ट इसमें भी हम Starch अप्लाई करेंगे। इस तरह से इसे शेप देंगे। इसे हम ड्राई होने के लिए छोड़ेंगे। नेक्स्ट इसमें हम बैक साइड में Starch अप्लाई करेंगे। बीड्स की हेल्प से इस तरह से शेप देंगे। इसे हम ड्राई होने के लिए छोड़ेंगे। इसे लेंगे नीडल और थ्रेड लेंगे। थ्रेड हमें सिंगल लेना है।
नेक्स्ट यहाँ हमने स्लिप स्टिच डाले हैं। यहाँ से इस तरह से नीडल को डालेंगे, मिडिल में इस तरह से नीडल डालेंगे, स्टिच लगाएंगे। नेक्स्ट यहाँ से हम इस तरह से इक्वल करके बैक साइड से नीडल को डालेंगे इस तरह से। नेक्स्ट फिर से हम मिडिल में नीडल डालेंगे, इस तरह से हमें स्टिच लगाना है। इस थ्रेड को यहाँ से कट करेंगे। नेक्स्ट इसके अंदर हम ग्लू लगाएंगे। सारे थ्रेड को चिपका देंगे। एक्स्ट्रा थ्रेड है कट कर लेंगे। नेक्स्ट इसे लेंगे, इसमें भी हम बैक साइड में ग्लू लगाएंगे, दोनों थ्रेड को चिपका देंगे। एक्स्ट्रा थ्रेड है कट करेंगे। नेक्स्ट इसे हम इक्वल करके यहाँ से इस तरह से कट कर लेंगे। इधर से भी हम इसे इक्वल करके कट कर लेंगे। हेड लेंगे, इसे हम यहाँ से कट कर लेंगे, इक्वल करके इस तरह से कट कर लेना है। नेक्स्ट इसमें बैक साइड में ग्लू लगाएंगे, मिडिल में हमें ग्लू लगाना है। Stud लेंगे, इसे डालेंगे, इस तरह से चिपका लेंगे। नेक्स्ट इसे लेंगे, बॉर्डर में ग्लू लगाएंगे, इसे हम इसके ऊपर इस तरह से चिपका देंगे। इसे हमें मिडिल में रखना है, इस तरह से चिपका देना है, इस तरह से चिपका लेना है। नेक्स्ट बॉर्डर में ग्लू लगाएंगे, इसे हम यहाँ इसके ऊपर इस तरह से चिपका देंगे। इस तरह से चिपका लेना है। नेक्स्ट यहाँ इस तरह से ग्लू लगाएंगे। इसके ऊपर हम ब्लैक बीड्स चिपका देंगे। इस तरह से चिपका देना है। हमें बीड्स चिपका लेना है। नेक्स्ट यहाँ इस तरह से ग्लू लगाएंगे। वाइट बीड्स लेंगे, इसके ऊपर इस तरह से चिपका देंगे। इसे हम ड्राई होने के लिए छोड़ेंगे। नेक्स्ट इसमें हम स्टॉपर डालेंगे। फ्रेंड्स, हमारे दोनों earrings रेडी है। आप भी इसे बना सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही इजी है। बहुत ही क्यूट earrings है ये।